बात उत्तर प्रदेश की। जातिगत भेदभाव और तबादलों में भ्रष्टाचार जैसे आरोप लगाकर अमित शाह को इस्तीफा भेजने वाले मंत्री दिनेश खटीक बीजेपी अध्यक्ष jp nadda से मुलाकात करके लखनऊ वापस लौट गए हैं। ये मुद्दा अभी ठंडा भी नहीं हुआ था कि इसी तरह की एक और चिट्ठी एक दलित विधायक की वायरल हो रही है। बीजेपी अब कैसे इस मुद्दे पर डैमेज कंट्रोल में जुटी है, देखिए ये रिपोर्ट।
उत्तर प्रदेश के जल शक्ति राज्य मंत्री दिनेश खटीक ने बुधवार देर शाम बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda से मुलाकात की। करीब एक घंटे तक चली मुलाकात में दिनेश खटीक ने अधिकारियों के बात न सुनने, काम का बंटवारा न होने और दलित होने के चलते तवज्जो न दिए जाने की शिकायत की। jp nadda ने उन्हें सलाह दी कि पार्टी फोरम पर ही अपनी बात रखें और पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलें। फिलहाल जिस तरीके से तबादलों के ऊपर में एक के बाद एक तमाम सारे भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं, जब ये आरोप लगा दिनेश खटीक की ओर से तो उसके बाद में मत्स्य विभाग में हुए तबादले जो है वो वापस ले लिए गए। और ये भी पता चल रहा है कि आ, कल यानी बुधवार को देर शाम को एक आपात बैठक जो जल शक्ति मंत्री हैं स्वतंत्र देव, उन्होंने बुलाई और बाकायदा उस बैठक में ये जानकारी ली कि आखिर कैसे दिनेश खटीक की शिकायतों की इतनी लंबी फेहरिस्त है। उन अधिकारियों को भी उन्होंने तलब किया और उनसे भी पूछा कि भाई आपने दिनेश खटीक जी को क्या बोला, कैसे आपकी बातचीत हुई। तो ये सारी चीजें जो है वो उस बैठक में डिस्कस हुई। ये भी कहा जा रहा है कि सिंचाई विभाग में जो तबादले हुए हैं उसमें भी फेरबदल होने की अब संभावना है। उधर उन्नाव के एक और बीजेपी के दलित विधायक बम्बालाल दिवाकर की एक चिट्ठी वायरल हो गई है। इसमें वो एक इंजीनियर पर काम न करने और असंसदीय भाषा बोलने की बात कह रहे हैं।
अभी से अपनी पूरी कार्य योजना लेकर के आगे बढ़ने की तैयारी कर लेनी चाहिए।
साफ है कि उत्तर प्रदेश में अधिकारियों के रवैये से बीजेपी का एक धड़ा खासा नाराज है।
सप्ताह लेट और हो हो गया तो उन स्थितियों में क्या होगा?
शायद इसीलिए उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य को ट्वीट करना पड़ा कि यूपी के हर अधिकारी कर्मचारी को प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। मंत्रीगणों के साथ जनप्रतिनिधियों को सुनकर उनका काम करें। गुरुवार को योगी आदित्यनाथ की मुलाकात अमित शाह और jp nadda से हो सकती है। उधर जितिन प्रसाद ने भी दिल्ली में डेरा डाल रखा है। खबर है कि पीडब्ल्यूडी मंत्री जितिन प्रसाद को मना लिया गया है।
ऐसी कोई बात नहीं है, नाराजगी का कोई प्रश्न नहीं उठता। हम लोग मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में कार्य कर रहे हैं और यही प्रयास है कि जनता की आकांक्षाओं पर खरा उतरें।
जितिन प्रसाद तो मान गए हैं, लेकिन योगी आदित्यनाथ को मंत्री और विधायकों की अफसरशाही से संबंधित शिकायतें गंभीरता से दूर करनी पड़ेंगी, वरना उनकी चुनौतियां आने वाले वक्त में और बढ़ेंगी।
इस से अभी से अपनी पूरी कार्य योजना लेकर के आगे बढ़ने की तैयारी कर लेनी चाहिए। से अभी से अपनी पूरी कार्य योजना लेकर के आगे बढ़ने की तैयारी कर लेनी।
दिल्ली से Ravish Ranjan Shukla, NDTV India.